नमस्कार, मैं हूँ पंकज कुमार। इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। हम इस खास पेशकश में चर्चा करने वाले हैं कि आखिरकार नीतीश कुमार अपने किन-किन करीबियों को लोकसभा चुनाव लड़ाना चाहते हैं। जी हां, मैं आपको ये बात साफ बता दूँ कि आज जिस तरह से jdu के बड़े नेता, जो कि सरकार में मंत्री भी हैं और नीतीश कुमार के बेहद करीबी समझे जाते हैं, उनका नाम है विजय चौधरी। विजय चौधरी ने जिस तरीके से आज ये बात कह दी है कि 17 सीट पे तो jdu का अधिकार बनता ही है, मतलब jdu 17 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। जाहिर तौर पर ये आंकड़ा इसलिए विजय चौधरी ने पेश किया है क्योंकि अगर आप पिछले लोकसभा चुनाव को याद करें तो jdu की डील bjp से 17-17 सीटों पर चुनाव लड़ने की थी और साथ ही साथ 6 सीट एलजेपी को दिया गया था। इस बार भी jdu 17 सीटों पर लोकसभा चुनाव लड़ना चाहती है, 16 उसकी जीत जीती हुई सीट है और एक सीट दरभंगा, जहां से वो अपने एक बड़े मंत्री sanjay jha को मैदान में उतारना चाहती है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या jdu इन 17 सीट पर हर हाल में चुनाव लड़ने मैदान में उतरेगी? jdu का जिस तरह का रवैया है उससे तो बहुत साफ दिखाई पड़ रहा है कि jdu अब कांग्रेस से बात करने के पक्ष में नहीं है। jdu ये सोच चुकी है कि 17 सीटों पर वह चुनाव लड़ेगी और साथ ही साथ बाकी के जो लोकसभा क्षेत्र बचते हैं उसमें rjd जाने कि वो अपने घटक दलों के साथ सीटों का बंटवारा किस तरीके से करेगी। अब सवाल उठता है कि नीतीश कुमार अपने किन-किन करीबियों को चुनाव मैदान में उतारना चाहते हैं, तो उन लोकसभा सीटों के बारे में हम आपको बता दें कि नीतीश कुमार चाहते हैं कि जमुई से ashok chaudhary चुनावी मैदान में उतरें। जी हां, जमुई सीट से नीतीश कुमार हर हाल में ashok chaudhary को चुनाव लड़ाना चाहते हैं और साथ ही साथ दरभंगा से sanjay jha को चुनाव लड़ाना चाहते हैं। और आपको ये भी बता दें कि वो अपने बेहद करीबी विजय चौधरी को भी बेगूसराय चुनाव से, बेगूसराय संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ाना चाहते हैं। तो ये तीन दिग्गज जो कि नीतीश कुमार के बेहद करीबी माने जा रहे हैं, उनको चुनाव लड़ाने के लिए नीतीश कुमार सोच चुके हैं और उन इन तीनों को, विजय चौधरी को बेगूसराय से, ashok chaudhary को जमुई से और साथ ही साथ sanjay jha को दरभंगा से चुनाव लड़ाना चाह रहे हैं नीतीश कुमार। ऐसे में सवाल उठता है कि नीतीश कुमार क्या अपनी जीती हुई सीट जो उनकी है 16 सीटों पर, अगर वो कुछ फेर बदल नहीं करते हैं तो आखिरकार rjd से बात कैसे बनेगी। हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि जिस तरह से jdu के तमाम नेता अब खुलकर बोलने लगे हैं कि 16 सीटों पर तो उसका दावा बनता ही बनता है, लेकिन jdu 16 सीट पर नहीं अब 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। इसलिए ये बात साफ निकल करके सामने आने लगा है कि jdu के सुप्रीमो, jdu के अध्यक्ष और साथ ही साथ bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने इन तीनों नेताओं को चुनावी मैदान में उतारना चाहते हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि कौन-कौन सी सीटें jdu छोड़ सकती है। जी हां, तो मैं आपको यह बता दूं कि जिस तरीके से rjd भी चाहती है कि हर हाल में rjd को मधेपुरा का सीट मिले। आपको बता दें कि मधेपुरा से जो जीते हुए उम्मीदवार हैं उनका नाम है दिनेश चंद यादव, वो jdu से हैं। क्या jdu मधेपुरा की सीट छोड़ेगी? साथ ही साथ आपको बता दें कि rjd हर हाल में चाहती है कि उसको जहानाबाद की सीट मिले। जहानाबाद से rjd चाहती है कि उसके नेता सुरेंद्र यादव चुनाव लड़ें, क्योंकि सुरेंद्र यादव वर्तमान सरकार में मंत्री हैं। और साथ ही साथ आपको बता दें कि jdu जो अपने नेता विजय चौधरी को मैदान में उतारना चाहती है, क्योंकि अगर आप पिछले चुनाव को देखें तो बेगूसराय, जहां से jdu चाहती है कि विजय चौधरी मैदान में उतरें, लेकिन बेगूसराय से पिछले चुनाव में rjd ने अपने एक प्रत्याशी को उतारा है। खबरों के मुताबिक rjd की जो बात कांग्रेस से चल रही है, कांग्रेस ने बेगूसराय सीट की भी मांग की है। कांग्रेस चाहती है कि कटिहार भी उसको मिले। कटिहार को लेकर के jdu एग्रेसिव है, jdu नहीं चाहती है कटिहार सीट छोड़े, लेकिन कांग्रेस की भी मांग कटिहार सीट को लेकर के है। वहीं rjd भी कटिहार सीट चाहती है, क्योंकि rjd चाहती है कि उसके उम्मीदवार जो कि वर्तमान समय में राज्यसभा के सांसद हैं, उनका टेन्योर लगभग पूरा होने वाला है, इसलिए rjd चाहती है कि उसके नेता अशफाक करीम वहां से चुनाव लड़ें, जबकि कांग्रेस चाहती है कि कांग्रेस के बड़े और दिग्गज नेता तारिक अनवर वहां से चुनाव लड़ें। ऐसे में सवाल उठता है कि jdu आखिरकार किन किन सीटों पर समझौता कर सकती है, फेर बदल कर सकती है, क्योंकि jdu की मांग किशनगंज भी है। आपको बता दें कि पिछले चुनाव में jdu के सांसद, jdu के प्रत्याशी रनर रहे थे, इसलिए jdu चाहती है कि किशनगंज jdu को ही मिले। इसलिए ये सीटों का जो पेच है फिलहाल सुलझता हुआ नजर नहीं आ रहा है, लेकिन जो नंबर ऑफ सीट्स है उसको लेकर के jdu और rjd के बीच में जिस तरह की बात हुई है वो हम आपको बता दें। हमारे सूत्र बता रहे हैं कि jdu 17 सीट से कम पर मानने वाली अब नहीं है। 17 सीट पे jdu चाहती है चुनाव लड़े, 16 सीट वो rjd को देना चाहती है, तो 17 और 16 कुल मिलाकर के हो गया 33, और 5 सीट वो कांग्रेस के लिए छोड़ना चाहती है। जाहिर तौर पर 5 उम्मीदवार कांग्रेस के मैदान में उतर सकते हैं और 2 सीट वो लेफ्ट के लिए छोड़ने का मन है। ऐसे में सवाल उठता है कि लेफ्ट जो पार्टी है जिसको rjd हर हाल में अपने साथ लेकर के चलना चा, चाहती है, bihar के कुछ ऐसे पॉकेट्स हैं जहां पे सीपीआई एमएल का अच्छा खासा दबदबा है, उसके 12 एमएलएज हैं, तो जाहिर तौर पर सीपीआई एमएल की दावेदारी तो ज़्यादा सीटों पर है, लेकिन rjd 2 सीट सीपीआई एमएल को देने का मन बना चुकी है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या rjd और jdu अगर सीपीआई और सीपीएम को सीट आवंटित नहीं करती है तो क्या ये लोग खुद मैदान में उतरेंगे? इंडिया गठबंधन bihar में टूटेगा? ऐसे कई सवाल हैं जिनके जवाब तलाशे जाने बाकी हैं। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि jdu के एक और बड़े मंत्री हैं, कद्दावर मंत्री हैं, विजेंद्र यादव के भी बयान बाहर आए हैं। विजेंद्र यादव ने कल ये साफ तौर पर कह दिया कि 16 सीट पे तो दावेदारी jdu की बनती ही है, क्योंकि jdu के जीते हुए सांसद 16 हैं। ऐसे में आज विजय चौधरी ने इसकी मांग कर दी है कि jdu कम से कम 17 सीटों पर तो चुनाव लड़ेगी ही, 17 सीटों पर jdu की दावेदारी बनती है। इसलिए आज के बयान के बाद ये बात और साफ तरीके से बाहर निकल गया है कि jdu अब किसी की सुनने वाली नहीं है। लेकिन फिलहाल अपने इस प्रोग्राम के जरिए मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि jdu के जो शीर्ष नेता हैं नीतीश कुमार, वो उन्होंने मन बना लिया है कि अपने 3 उम्मीदवार जो उनके बेहद खास हैं, नीतीश कुमार की सरकार में बड़े मंत्री हैं ashok chaudhary, विजय चौधरी और साथ ही साथ sanjay jha, ये तीनों नेताओं को नीतीश कुमार चुनावी मैदान में उतारना चाहते हैं, loksabha चुनाव में इनको जगह देना चाहते हैं। मैं आपको बता दूं कि जमुई वो क्षेत्र है जिसको लेकर के ashok chaudhary और ललन सिंह में अनबन भी हुई थी। ललन सिंह ने ashok chaudhary को वहां के प्रभारी मंत्री से हटा दिया था, लेकिन पिछले दिनों की बात है, ashok chaudhary जमुई में घूमते देखे गए थे और जमुई में जिस तरीके से ashok chaudhary इंटरेस्ट ले रहे हैं उससे ये बात साफ मालूम पड़ रहा है कि ashok chaudhary जमुई से चुनाव लड़ेंगे। rjd के सूत्रों से जो हमारी बात हुई है उसमें ये जानकारी निकल करके आ रही है कि जमुई rjd jdu को देने के लिए तैयार है, लेकिन जहां तक सवाल है कटिहार का, जाहिर तौर पर कटिहार को लेकर के पेच फंसा हुआ है, वहीं जहानाबाद को लेकर के पेच फंसा हुआ है, झंझारपुर को लेकर के पेच फंसा हुआ है, लेकिन कुछ सीटों की अदला बदली के लिए jdu तैयार है, मंथन का दौर जारी है, लेकिन jdu फिलहाल rjd से कुछ हद तक बात करने को तो तैयार दिख रही है, लेकिन कांग्रेस और लेफ्ट को कैसे अकोमोडेट किया जाए ये जिम्मेदारी jdu साफ तौर पर rjd पर छोड़ना चाह रही है। ऐसे में सवाल उठता है कि जिस तरीके से rjd के प्रतिनिधि मुकुल वासनिक के घर पे बैठक में गए थे और मुकुल वासनिक के घर में 8 से 10 सीटों की मांग की गई थी कांग्रेस की तरफ से, तो ऐसे में सवाल उठता है कि कांग्रेस की इच्छा पूरी होती हुई बिल्कुल दिखाई नहीं पड़ रही है। सूत्र, सूत्रों के हवाले से ये खबर निकल करके आ रही है कि 4 सीट देने को लेकर के rjd तैयार है, लेकिन अगर सेंट्रल लीडरशिप कांग्रेस की ज्यादा दबाव बनाती है तो जाहिर तौर पर rjd एक और सीट आवंटित कर सकती है। इसलिए जिस तरीके से bihar में सीट बंटवारे को लेकर के पेंच फंसता हुआ दिखाई पड़ रहा है, उससे एक बात तो साफ निकल करके सामने आ रहा है कि पिछले 4 मीटिंग्स में, india alliance की मीटिंग्स में जिस तरीके से नीतीश कुमार लगातार हाशिए पे नजर आ रहे थे, उनको ना तो कोई पद मिला, ना उन्हें बहुत ज़्यादा तवज्जो मिलता हुआ दिखाई पड़ा। तो अब jdu ने यह ठान लिया है कि वो अपने रास्ते पर चलेगी और अपने रास्ते पर इस तरीके से चलेगी जिस तरीके से लगातार jdu के कद्दावर नेता अब बयान देने के लिए बाहर निकल पड़े हैं। आज विजय चौधरी ने जिस तरीके से यह साफ कर दिया है कि 17 सीटों पर jdu की दावेदारी बनती है, ये बात और है कि कुछ सीटों पर एक्सचेंज rjd के साथ हो सकता है या कांग्रेस के साथ हो सकता है, लेकिन jdu अपने सीटों की दावेदारी बिल्कुल छोड़ने वाली नहीं है, क्योंकि jdu के 16 सांसद जीते हुए हैं। वहीं अगर rjd की बात करें तो rjd भी इस बात को लेकर के लगातार दबाव बना रही है कि 35% वोट उसके साथ इंटैक्ट है और साथ ही साथ 79 एमएलएज हैं। जो 2020 का विधानसभा चुनाव का परिणाम है उसको देखते हुए rjd ज्यादा सीटों की हकदार है। वहीं अगर jdu की बात करें तो jdu का साफ मानना है कि पिछला loksabha चुनाव का जो परिणाम है जिसमें jdu के 16 सांसद जीते थे, इसलिए jdu के हर हाल में 16 सीटों पर दावेदारी बनती है। jdu 16 सीटों पर तो चुनाव लड़ेगी और साथ ही साथ एक और सीट पर उसकी दावेदारी बनती है, क्योंकि jdu का जो गठबंधन bjp के साथ हुआ था, bjp के साथ jdu 17-17 सीट और साथ ही साथ 6 सीट सीट पर एलजेपी चुनाव लड़ी थी। इसलिए इंडिया गठबंधन के भीतर का पेंच फिलहाल सुलझता हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है। jdu भारी दबाव india alliance पर बना रही है। अभी फिलहाल प्रत्यक्ष तौर पर rjd के नेता बहुत कुछ jdu के खिलाफ बोलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। कांग्रेस अपनी सीटों की मांग जरूर कर रही है कि कांग्रेस कांग्रेस जिस तरीके से 2019 और 2014 में चुनाव लड़ी है, तो कांग्रेस की सीट को देखा जाए, खासतौर पर 2019 के loksabha चुनाव का परिणाम देखा जाए तो कांग्रेस कम से कम एक सीट पर विजय हुई थी। इसलिए कांग्रेस को अगर 4 या 5 सीटों पर समेट दिया जाता है तो जाहिर तौर पर कांग्रेस के साथ नाइंसाफी होगी। लेकिन jdu और rjd लगातार कांग्रेस पर दबाव बनाए हुए हैं और साथ ही साथ jdu का जो रवैया है वो साफ दिखाई पड़ रहा है कि कांग्रेस को कितनी सीटें आवंटित की जाए इसकी जिम्मेदारी rjd के मुखिया लालू प्रसाद लें। लालू प्रसाद तय करें कि वो कांग्रेस को कितने कितनी सीटें आवंटित करेंगे करेंगे। लेकिन जहां तक jdu का सवाल है तो jdu 17 सीटों पर चुनाव जरूर लड़ेगी। ऐसे में सवाल उठता है कि ये सीटों का फॉर्मूला कब तक तय होगा, ये अभी कहना मुश्किल है। लेकिन india alliance जो कि bihar में काम कर रही है उसके बीच पेच फंसता हुआ साफ दिखाई पड़ रहा है। कल सीपीआई के नेता डी राजा नीतीश कुमार से भी मिले, लालू प्रसाद से मिले और जाहिर तौर पर उन्होंने अपनी पार्टी के लिए सीटों की मांग जरूर की है। लेकिन फिलहाल जो गठबंधन का फॉर्मूला सामने आ रहा है उससे एक बात तो साफ दिखाई पड़ रहा है कि jdu और rjd सीपीआई और सीपीएम को एक भी सीट देने को तैयार नहीं है। ऐसे में सीपीआई और सीपीएम क्या गठबंधन में बने रहेंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। और साथ ही साथ jdu, rjd और कांग्रेस के बीच सीटों को लेकर के रस्साकसी कब तक सुलझ पाएगी, जाहिर तौर पर ये एक बड़ा सवाल है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि jdu का जो दबाव बनाने का तरीका है ये आ, कब खत्म होगा और jdu क्या इस दबाव की राजनीति के जरिए कुछ और विकल्प के बारे में सोच रही है? उसके नेताओं के बयान से तो ऐसा ही दिखाई पड़ रहा है। मैंने अपने कई वीडियो में एक बात आप लोगों के सामने बिल्कुल साफ कर दिया है कि jdu के बीच, jdu के भीतर ये साफ रणनीति है कि जो भी दबाव की राजनीति jdu बना सकती है वो loksabha चुनाव से पहले ही बना सकती है। वहीं rjd के भीतर भी ये सोच है कि मैक्सिमम सीटों पर लड़ा जाए, क्योंकि अगर 10 से ज़्यादा सीटें rjd के पास loksabha में नहीं होंगी तो जाहिर तौर पर केंद्र की राजनीति में rjd अपना दबदबा कायम रखने में कामयाब नहीं होगी। केंद्र की राजनीति में rjd का कोई बड़ा रोल नहीं होगा। इसलिए rjd भी लगातार प्रेशर बना रही है, लेकिन rjd बाहर निकल करके कुछ बोल नहीं रही है, जबकि jdu के नेता लगातार बयान दे रहे हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि jdu जिस तरीके से अपने बड़े नेताओं को मैदान में उतारने में लग गई है और साथ ही साथ अति पिछड़े समाज से जो सांसद हैं उनके सीटों को छोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है, इसलिए कई ऐसी सीटें हैं जिन पर पेंच फंसता हुआ दिखाई पड़ रहा है। बड़ा सवाल यही है कि इंडिया गठबंधन के भीतर का ये पेंच सुलझ पाएगा या आने वाले दिनों में और भी उलझता जाएगा, ये देखना बाकी है। फिलहाल इस स्पेशल एपिसोड में इतना ही। आप बने रहिए TV9 Bihar Jharkhand के साथ। धन्यवाद, नमस्कार।